सवाल आता है कि there is like charge calculation, कई सारे जो होते है charge calculation की बात की जाती है कि what would be the charge calculations, here to charge calculations के लिए there is like की बहुत simple सा trick है, आप यह तो पूरा table याद रखो, या आप इस चीज़ को याद रख सकते हो, ठीक है, सवाल ही उट जाता है कि कभी भी किसी भी particular cases में less than 5 अगर है, अब कई लोग बोलेगे सर्फ 3 क्या होगा, तो भाई आप 3 less than 5 ही तो है न, मतलब ये बुडबक टाइप उला दिमाग मत लगाना, ठीक है, कई लोग बहुत जादा दिमाग लगाते है, चतुराई अपने आपको कोशिस करते हैं, तो कभी कभी चीजों को straight समझने की कोशिस करना, if it is less than 5, basic amino acid, basic you know that HRK, HRK plus 1, the net charge mostly, it is not always, the net charge mostly positive, ठीक है, ज्यादा तर basic amino acid पे charge होगा, positive होगा, HRK plus 1, अगर ये जो है, आपके पास pH 5 to 8 है, ठीक है, 5 to 8 के आसपास है, अब कई लोग बोलेंगे 8 को इसमें consider करें कि इसमें, तो भाईया, मैं लिक दे रहा हूं, 8.1 ले लेना, ठीक है, kidney में तकलीफ ना हूँ आपके तो, ठीक है, so 5 to 8 के उपर जब हम बात करेंगे, तो ये है acidic amino acid that DE minus RK, अब ये DE आगे करो, या RK पीछे करो, बात कुछ जादा कुछ नहीं है, या आप इसको इस तरीके से भी कर सकते हो, अगर आप थोड़ा सा और refine कर दो में इस formula को, तो this would be RK minus DE, ठीक है, तो जादा अच्छा आपको लगेगा, that this is the formula, RK minus DE, RK को रखना है positive, इसको रखना है negative, RK जब भी रखा जाएगा तो positive में, DE रखा जाएगा negative में, और देखना है कि total negative positive का जो है कि कौन जादा पढ़ रहा है, RK पढ़ रहा है, कि आपका DE पढ़ रहा है, य या तो negative भी आ सकता है, 0 भी आ सकता है, और positive भी आ सकता है, वो depend करता है कि RK जादा है कि DE जादा है, RK minus DE यह हो जाएगा, pH 8.108 के उपर जब हम बात करेंगे, this is DC, क्या बोला मैंने, DC minus R plus 1, DC क्या है, DE, aspartate, glutamate, cysteine, tyrosine minus R plus 1, mostly negative होते हैं, mostly negative होते हैं, इसको negative रखोगे, यह positive रहेगा, negative इस तरीके से, pH, अगर greater than 11 हो, यह 10.9 तक है आपका, pH equal to 11 या greater than 11 हो, तो it should be DC plus 1, DC plus 1, यह भी negative में होगा, तो 4 formulas मैंने बता है, वो 4 formulas अलग-अलग pH range के लिए, formula सबसे पहला था, HRK plus 1, इसके बाद RK minus DE, इसके बाद था DC minus R plus 1, एन इसके बाद था DC plus 1, this is the case in different price range, यह जो है different different price range में आपका आ जाता है, different different not price range, it is from different different pH range, अलग-अलग pH range पे यह चीज आ जाएगी, तो उसके उपर जब हम बात करते हैं कि अलग-अलग pH range के उपर जब कैसे calculate करेंगे, question दिया रहेगा, तो उसके बात करते हो, फिर ध्यान देना, HRK plus 1, RK minus D, DC minus R plus 1, DC plus 1, यह pH range ध्यान है, यह less than 5 हो जाएगा, यह 5 से 8 के बीच में हो जाएगा, यह 8 से 11 के बीच में, और 11 से 14 इसके उपर, मतलब 10.9, एके करके काम कर लेना भाया, ज्यादा tension kidney में तकलिफ मत कराना, ठीक है, just for example, एक example के तौर पे calculate करा देते हैं, जैसे कि मान लिजे, D, E, A, G, A, Y, M, T, R, H, T, P, ठीक है, now let's talk about the PS3, PS3 is less than 5, यानि what should be used, आपको क्या करना है, HRK plus 1 का formula लगाना है, किसमे आएगा, positive में, HR के count करो, इसमें क्या है, R, N, H, K, कहीं पे नहीं है, मतलब 2, plus 1, that should be 3, number कितना था, 1, 2, plus, टोटल हो जाएगा, किसमें, positive में, charge कितना हो जाएगा, that should be plus 3, अगर मैं आपसे यहीं पूल देता, pH 7 पे बताओ, तो यानि, R, K, minus D, E, R, K, कितनी थी, R, K, R, सिर्फ 1 है, D, E, D, यानि, कि यहाँ पे यह P है, not D है, यह 1, minus 2, that should be minus 1, यह आजाएगा, ठीक है, now, इसके बाद, अगर मैंने बोल देता, कि pH 9 पे बता दो भाईया, तो pH 9 पे क्या हो जाता, D, C, minus R, plus 1, negative में आएगा, देखो, यह क्या है, D, E, C, Y, C, नहीं है, Y है, लेकिन, यानि, 3 है, minus R, R, 1 है, plus 1, यह हो जाएगा, यह cancel out हो जाएगा, यानि, हो जाएगा, minus 3 what should be pH 12, यानि, D, C, D, C, plus 1, R नहीं होगा, यहाँ पे, D, C, कितना था, 3 था, plus 1, यह जाएगा, negative 4, this is the charges, you can calculate with this particular form, इस तरीके से आप चीजों को calculate कर सकते हो, तो बहुत सारे sequence, randomly लिखो, और apply करो, ऐसे जरूरी नहीं कोई sequence, मैं ही दो तो करोगे, इन सब चीजों पे practice करिए आप, ठीक है, randomly लिखे इन चीजों को, और practice करिए, तो आपको भी परता चलेगा, कोई भी sequence, amino seat का single letter code, इससे आपका practice भी हो जाएगा, single letter code का, और सफिर उस पे formula अपलाई करके, देखोगे कि कितने charges आ रहे है, you will be like, pro for this particular charge calculation, and PI calculation,